Hello dear students, hello ATPians, welcome to ATP Star, the super learning platform. मैं विवेक बंसल आज आपके लिए लेके आया हूं आपके एक डिमांडेड टॉपिक पर वीडियो। और बहुत सारे लोग पूछते हैं कि सर एक बार फुल सिलेबस मैट का बता दो कि क्या-क्या पोर्शन और इसमें है, because जो नॉर्मल पोर्शन होता है वो तो बच्चों को पता होता है, जैसे सीरीज हो गया और बाकी बहुत सारी चीजें हो गई, बट लेकिन कुछ ऐसे चैप्टर्स भी हैं जो बच्चों को पता ही नहीं होते और उनसे भी क्वेश्चन देखने को मिल जाता है। तो यही चीज को बच्चों हम आज आपका फुली कंसेप्ट क्लियर करने वाले हैं और हर चीज आपको मैं यहां पर बताने वाला हूं कि किस चैप्टर में आपको कैसे क्या देखने को मिलेगा। तो बच्चों ऐसी अमेजिंग सीरीज सेशंस के लिए अगर जो लोग नए हैं उन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please click on the subscribe button and don't forget to click on the bell icon. और बच्चों इसी से हमें मोटिवेशन मिलता है और बहुत सारी चीज आपको Telegram Group पे आइए, आप हमारे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस लिंक से आप टेलीग्राम पे डायरेक्ट आ सकते हैं या फिर आप ATP star NTSE search करके भी जा सकते हैं। उस Telegram Group पे बच्चों बहुत सारी चीजें आपको अमेजिंग अमेजिंग आगे मिलती रहेंगी। तो बच्चों चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन मेंटल एबिलिटी सिलेबस। तो बच्चों आज के सेशन में सबसे पहले हम जानेंगे कि पहला चैप्टर कौन सा है और ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। बच्चों इस चैप्टर की बात करें सीरीज की तो एट टू टेन मार्क्स आपके पेपर में दिलवाएगा ही, because इससे दो दो तीन तीन क्वेश्चंस हर सेक्शन के मिलेंगे। मतलब जैसे अगर बात करें तो नंबर सीरीज मिल जाएगी, लेटर सीरीज मिल जाएगी, लेटर रिपीटिंग सीरीज आपको वहां पर देखने को मिल जाएगी, अल्फा न्यूमेरिक सीरीज आपको वहां पर देखने को मिल जाएगी। तो ये जो सीरीज चैप्टर है ये बच्चों हर कोई बच्चा करता है, तो इसमें तो कोई दिक्कत है नहीं। इसमें क्या होता है, बस आपको क्या करना होता है कि हर टाइप के पैटर्न की प्रैक्टिस करनी होती है। जैसे सपोज करो किसी ने अल्फाबेट के रिवर्स पैटर्न की प्रैक्टिस नहीं करी और क्वेश्चन उसी पे था, बस वो उसको पता ही नहीं लगा पाया। तो ये जो चीज है ना बच्चों, ये सीरीज में प्रैक्टिस से ही आपको आ पाएंगी। सेकंड जो चैप्टर बच्चों कोडिंग डिकोडिंग। कोडिंग डिकोडिंग के अंदर बच्चों आपको सबसे पहले क्या दिया होगा, कोई कोड दिया होगा, मतलब दो नंबर दे रखे उनके बीच में कोई कोड दे रखा है। Then आपको थर्ड एक कुछ वर्ड दे रखा होगा, उसको आपको क्या करना है, डी, आपको क्या करना है, कोड करना है। मतलब सबसे पहले आपको जो कोड दे रखा है उसको डिकोड करना है, then उसके बाद आपको कोडिंग करनी है। तो पूरा चैप्टर इसी पर है, इसमें मैंने काफी सारे वीडियोस आपके लिए बनाए हैं, तो आप वो देख सकते हैं। इसके बाद बात करें बच्चों तो हमारे पास आएगा क्लॉक्स एंड कैलेंडर। क्लॉक्स में कैसे क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे आपको बच्चों। क्लॉक में आपको जैसे, आ, मेरा मतलब क्लॉक में अगर हम बात करें तो जस्ट सपोज कि जैसे ये क्लॉक है तो भाई आपके पास अभी ये, ये, आ, ये सुई है, ये कितने डिग्री एंगल पर है, ये इस पर है, ठीक बात। अब क्या होगा कि आठ बज के पैंतालीस मिनट पर कितने डिग्री का एंगल बनाएगी, ये सब चीजें आपको क्लॉक्स में देखने को मिलेंगी, ठीक बात। और अगर मैं एंटी क्लॉकवाइज चलूं, क्लॉकवाइज चलूं, बहुत सारी चीजें आपको क्लॉक में देखने को मिलेंगी।
कैलेंडर में बच्चों, कैलेंडर सबसे इंपॉर्टेंट है। कैलेंडर में आपको किसी भी डेट की डे निकलवा सकता है और पूछ सकता है कि आज अगर वेंसडे तो आज से हंड्रेड डेज बाद क्या होगा। बहुत सारी चीजें कैलेंडर में बहुत इंपॉर्टेंट है और कैलेंडर की शॉर्ट ट्रिक्स तो बच्चों आपको पता ही होनी चाहिए। ये वाली बात आप समझ गए। कैलेंडर के बाद बात करें तो अल्फाबेट टेस्ट, मतलब अल्फाबेट के अंदर आपको रिपीटिंग मिल सकता है, आपको एक पैटर्न होगा अल्फाबेट के अंदर कि आपको पता लगाना होगा। और अल्फाबेट टेस्ट में बच्चों आपकी रीजनिंग कैसी हो सकती है कि इससे प्रीसीडिंग ये है तो अब बताओ उससे प्रीसीडिंग क्या होगा। बहुत सारी चीजें अल्फाबेट टेस्ट में वहां पर आपको देखने को मिलेंगी, तो जरूर प्रैक्टिस करें। मैथमेटिकल ऑपरेशन बच्चों, ये जो चैप्टर है ना, ये चैप्टर सबसे ज्यादा टाइम टेकिंग होता है because आपके पास आ, एक कोई दे रखा होगा कि प्लस स्टैंड फॉर माइनस या माइनस स्टैंड फॉर मल्टीप्लाई, तो बहुत सारा दे रखा होगा। अब आपको कोई सीक्वेंस दिया गया, उसको कन्वर्ट करना है तो आसान काम है, लेकिन अगर आपको बोल दे which of the following is true और चार ऑप्शन दे दे तो बच्चों चारों ही आपको चेक करना पड़ेगा। अब आपके लक पर डिपेंड है, अगर फोर्थ वाला सही निकला तो फिर क्या हो जाएगा बच्चों, आपके साथ दिक्कत हो जाएगी और टाइम टेकिंग बहुत है, एक मिनट से ज्यादा टाइम तो लगता ही है। तो मैथमेटिकल ऑपरेशन में जितनी प्रैक्टिस होगी उतना ही आपको फायदा होने वाला है। और बहुत ही अच्छा चैप्टर ब्लड रिलेशन, अपने चाचा बुआ मामा सबको याद कर लेना इस चैप्टर में। इस चैप्टर की एक ही खासियत है, जिसको रिलेशन अच्छे से आते हैं वो बहुत अच्छे से करेगा कि अगर मेरी मौसी की बेटी है मेरी क्या लगेगी, इन सब चीजों के बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा। अगले चैप्टर की बात करें बच्चों तो नंबर्स एंड रैंकिंग कि बहुत सारे लोगों के बीच में आपको बोला जाएगा कि मैं लास्ट से 14 पे खड़ा हूं, मैं स्टार्टिंग से 16 पे खड़ा हूं, बताओ टोटल कितने नंबर, टोटल कितने लोग हैं इस लाइन में, ऐसे रैंकिंग डिसाइड की जाएगी। तो बहुत सारे क्वेश्चंस बच्चों इस चैप्टर में भी देखने को आपको मिलेंगे। इसके बाद बात करें तो वाटर एंड मिरर इमेज, बहुत सारी चीजें, मिरर इमेज कैसे बनती है, वाटर इमेज कैसे बनती है, सारी चीजें आपको यहां पर देखने को मिलेंगी। अगले चैप्टर में बात करें तो verbal and non verbal classification. Classification के अंदर अगर हम बात करें तो बहुत सारी चीजें आपको फिगर्स में भी मिल सकती हैं, नॉन फिगर्स में भी मिल सकती है, इनके बीच में एनालाइज करना होगा आपको, ये सब चीजें आपको बच्चों यहां पर क्लासिफिकेशन में देखनी। और भी इंपॉर्टेंट पजल टेस्ट, मतलब आपको कोई एक क्विज दे दी जाएगी और उसमें पजल से आपको बहुत सारी चीजें उस पैराग्राफ से आपसे पूछ सकता है। पजल्स का मतलब क्या है कि आपको कुछ घुमाने फिराने वाला क्वेश्चन उसने दे दिया, और वो न्यूमेरिकल्स में भी दे सकता है, अल्फाबेटिकल में भी दे सकता है, कैसे भी आपको गिवन हो सकता है। अगले में बात करें तो बच्चों क्यूब एंड डाइस टेस्ट। अब यहां पर एक बात समझना कि ये क्यों इंपॉर्टेंट है, यहां पर बच्चों आपको फॉर्मूलेज भी पता होने चाहिए। क्यूब्स में अगर कोई पार्टीशन कर रहा है, जैसे कोई फोर बाई फोर का क्यूब है, अब मैंने उसमें वन बाई वन में पार्टीशन कर दिया, बताओ टोटल टू टू के कितने क्यूब बनेंगे, वन वन के, ऐसे अगर पेंट कर दिया तो यही चीज। डाइस में भी सिमिलर थिंग है कि डाइस में आप, आपको क्या होगा कि ओपन डाइस दिया जाएगा, बताओ इसके अपोजिट क्या है, इसके अपोजिट क्या है, ये सब चीजें बच्चों आपको डाइस में देखने को मिली। अगला बच्चों डायरेक्शन टेस्ट, सबसे आसान चैप्टर है, बस आपको पता होना चाहिए कि north west, south east, south west, बहुत सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। ये पता हो गई बस फिर तो आपका दिमाग काम करेगा। ये वाली बात समझ में आई बच्चों। बहुत सारे चैप्टर्स अभी और है। अब जैसे मिसिंग कैरेक्टर, मतलब कोई फिगर दे रखा है उसमें से कोई कैरेक्टर मिस कर दिया, ठीक बात, कोई नंबर मिस कर दिया। अब सिमिलर चीज आपको मिसिंग कैरेक्टर इन फिगर भी आपको देखने को मिल सकता है कि कोई आपके पास अल्फा क्या दे रखे हैं, जैसे सपोज करो ऐसी कोई स्ट्रक्चर दे रखी है और आपसे पूछ ले कि भैया ये दो स्ट्रक्चर दे दी, ठीक बात, और यहाँ नंबर रख दिए चारों, यहाँ रख दिया, यहाँ रख दिया, ऐसी अगले में पूछ ले कि बीच वाला नंबर बताओ। तो ये सब क्वेश्चंस आपको कहाँ देखने को मिलेंगे, मिसिंग कैरेक्टर इन फिगर में, और आते जरूर हैं, ठीक बात। इनकम्प्लीट फिगर में बच्चों क्या होगा कि आपके पास एक फिगर इनकम्प्लीट है, अब नीचे ज्योमेट्री दी होगी, बताओ इसमें से कौन सा मैं यहाँ पर पुट करूं कि आपका फिगर कंप्लीट हो जाए। तो ये वाला भी आसान चैप्टर है। वेन डायग्राम बच्चों आसान होता है, लेकिन इसमें बच्चे सबसे ज्यादा गलती करते हैं। वेन डायग्राम की कुछ क्विजेज मैंने यूट्यूब पे कराई हैं, तो आप वहां भी देख सकते हो। वेन डायग्राम में मतलब हकीकत में है कि बहुत सारे बच्चे वेन डायग्राम की कैलकुलेशंस में मिस्टेक करते हैं। जो पैरा पूछा जाता है वेन डायग्राम में कि बताओ कॉफी पीने वाले कितने थे, ये सब इसी में गलती करते हैं। बाकी वेन डायग्राम तो बच्चों अधिकतर लोग सही करके आते हैं। पेपर फोल्डिंग, पेपर फोल्डिंग बच्चों क्या होगा कि आपको ये बोला जाएगा कि ये पेपर ऐसे फोल्ड हो रहा है, ऐसे फोल्ड हो रहा है, ये फोल्ड हो रहा है, इसमें ये कट लग गया। अब बताओ ओपन, ओपन करोगे जब शेप कैसी बनेगी, तो आपको आंसर्स में ओपन फिगर्स दिए होंगे। ये सब बच्चों प्रैक्टिस करते रहोगे, बहुत सारी चीजें आपकी आगे बढ़ती है। एम्बिडेट फिगर में कि इन दोनों फिगर को मिला के कौन सा फिगर बनेगा, ठीक बात। नॉन वर्बल फिगर पार्टीशन की भाई अगर मैं इस फिगर में इतने पार्टीशन कर दूं तो ये कैसे दिखेगा, तोड़ने पे कैसे दिखेगा, ये सब चीजें आपको यहां पर देखने को मिलेंगी। पेपर फोल्डिंग बात सेम ही हो गई, paper folding. Verbal and non verbal analogy, अब इसके अंदर एनालॉजी के अंदर आपको पता है नंबर ऑफ स्क्वायर्स काउंट करा लेगा, नंबर ऑफ रेक्टेंगल्स काउंट करा लेगा, number of straight line count करा लेगा, नंबर ऑफ ट्रायंगल काउंट करा लेगा, बहुत सारी चीजें यहाँ पर। और स्लोलिज्म कि ऑल पेन्स आर, ये सब बहुत सारी चीजें आपको इसमें देखने को मिलेंगी। तो होल मेंटल एबिलिटी सिलेबस में आपने देखा कि अराउंड 21 चैप-, 20 चैप्टर्स है, बट इन 20 चैप्टर्स के भी बहुत पार्ट है, जैसे सीरीज के ही अकेले के 4 पार्ट्स हैं। तो बच्चों यहां पर यही चीज देखने को मिलेगी कि धीरे धीरे अब आपके पास जो टाइम बचा है लिख लो सिलेबस को, ये फुल कंप्लीट सिलेबस है, इसमें एक एक पार्ट आपको अंदर पढ़ते हुए जाना है, डेली प्रैक्टिस करनी है। कोई भी बुक ले लो, बुक के सेशंस और बता दूंगा मैं आपको, वैसे बता चुका मैट की वीडियो में, ठीक है। तो अब ये आपके हाथ में, I hope आप अच्छे से प्रिपरेशन करोगे। atp star आपके साथ खड़ा है, हर मोड पर हम आपके लिए अलग-अलग नए-नए टाइप के आपके सपोर्टिव वीडियोस लाते रहेंगे। बच्चों हमारा ऐप भी आप डाउनलोड कर सकते हो, ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टेलीग्राम ऐप से जुड़ सकते हो। और मेन बात, जिन्होंने भी अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please click on the subscribe button and don't forget to click on the bell icon. तो बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, thank you.